कैसे हो आप सब? स्टूडेंट, सबसे पहले thank you so much for your support, दिल से thank you so much. Students आइए स्टार्ट करते हैं। आज हम स्टार्ट करेंगे bill of exchange, जो कि आपकी ncert की बुक में चैप्टर नंबर एट है, उसका क्वेश्चन नंबर थर्ड, जो कि ncert की बुक में पेज नंबर थ्री टू थ्री, थ्री ट्वेंटी थ्री पर दिया हुआ है। इसमें क्या करना है, ये जो हमने अभी बाकी क्वेश्चंस प्रीवियस वीडियोस में जो क्वेश्चंस किए, फर्स्ट क्वेश्चन फर्स्ट और क्वेश्चन सेकंड, उससे थोड़ा सा डिफरेंट है। आओ स्टार्ट करते हैं, देखते हैं इसमें क्या डिफरेंस है। देखो, Vishal sold, sold goods for rupees seven thousand to Manju on January fifth two thousand six. Okay, Vishal ने मंजू को सात हजार रुपए का सामान बेचा and draw upon her a bill of exchange payable after two months. Okay, और उसके ऊपर क्या किया, एक बिल लिखा जिसमें क्या था कि वो दो महीने बाद पेमेंट करेगी। Manju accept Vishal's draft, Manju ने एक्सेप्ट कर लिया विशाल का draft and handed over the same of Vishal after acceptance. Vishal immediately discounted bill with with his bank at the rate twelve percent per annum on the due date. Manju meet her acceptance. देखो बच्चों, क्वेश्चन में हुआ क्या है, क्वेश्चन में हुआ यह है कि विशाल ने मंजू को सात हजार रुपए का कोई सामान बेचा है। उसने इसके एक बिल लिखा विशाल ने मंजू के ऊपर, जिसमें था कि वो दो महीने बाद क्या करेंगे, पेमेंट करेंगे। लेकिन हुआ क्या कि विशाल जो था उसने क्या किया कि उसको पैसों की जरूरत थी, तो वो कहाँ चला गया, वो इमीडिएटली बैंक चला गया। आपको याद होगा हमने जब थ्योरी पढ़ी थी तो हमने एक डिस्काउंटेड का केस पढ़ा था उसमें, ठीक है। चलो अगर नहीं भी याद है तो एक बार यहाँ देख लेंगे। आप क्या हुआ कि बैंक ने उसे बोला, बैंक कुछ चार्जेस काट के बोला देता है ना बैंक जब आप उससे कोई फैसिलिटी लेते हो, तो उसने बोला ट्वेल्व परसेंट पर एनम के हिसाब से कैलकुलेट कर लेंगे और मैं आपको पैसे दे देता हूँ। देखो क्या हुआ है, फर्स्ट आप भी फर्स्ट वाली आपको पता है क्या सबसे पहले जो एंट्री होगी वो किस कब होगी, सबसे पहली जो एंट्री होगी वो होगी जनवरी फाइव टू थाउजेंड सिक्स। पहले विशाल की बुक में कर लेते हैं। विशाल की बुक में एंट्री होगी मंजू डेबिट। सबसे पहले सेल की एंट्री करोगे क्योंकि सबसे पहले क्या हुआ है, सामान बेचा है, उसके बाद फिर और कुछ सोचेंगे कि क्या हुआ है। मंजू अकाउंट को डेबिट करेगा टू, टू सेल्स, यही एंट्री करते हैं जब हम सामान बेचते हैं। आया कौन है, मंजू, बेचा और क्या किया है, किसके रेफरेंस में, सेल के रेफरेंस में। Good sold to Goods sold to Manju, कितने की? सात हजार रुपए की। अच्छा, अब इसकी सेम एंट्री मंजू ने भी अपने यहाँ की होगी, क्योंकि मंजू ने सामान खरीदा है, तो मंजू ने क्या किया होगा? परचेज डेबिट, परचेज डेबिट। मैं आपको रफली बता रही हूँ, क्यों? क्योंकि जर्नल का फॉर्मेट आपको पता है कि क्या होता है, उसमें हम टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, हम टाइम किसमें लगाएँगे, जो नया इसमें है वो सीखने में। टू विशाल गुड्स परचेज। जिस भी बच्चे को जर्नल का फॉर्मेट नहीं पता है बच्चों, तो आप जर्नल वाली वीडियो से वहाँ जाकर देखो, ठीक है। ये है जनवरी फर्स्ट, सॉरी जनवरी फिफ्थ 2006। ओके, देखो इसने खरीद, खरीद, इसने खरीद लिया, इसने बेच दिया, यहाँ पे बात खत्म। उसके बाद क्या हुआ, बिल लिखा गया। यहाँ तक जब फर्स्ट खत्म हो गया उसके बाद क्या हुआ, बिल लिखा गया, तो बिल लिखने की एंट्री करो। सेम डे में बिल लिखा गया है तो ये भी जनवरी फिफ्थ में ही हुआ होगा। बिल लिखने की एंट्री आपको पता है क्या होता है, bills B R, billsreceivable account debit to, क्या नाम है इसका, विशाल, सॉरी, अ, मंजू। एंट्री क्या करोगे आप, सॉरी नरेशन क्या लिखोगे, promissory note, promissory note received from, किससे रिसीव हुआ है, विशाल मंजू से, कितने का, सात हजार रुपए का, ये भी सात हजार का। ये फिर से इसकी अब ये मैं यहाँ पार्टीशन कर लेती हूँ बच्चों, बहुत रफली बता रही हूँ, ठीक है, क्योंकि जर्नल के फॉर्मेट्स पता है आपको क्या होते हैं। जनवरी फिफ्थ, आप देखो इसके लिए इसने ये बी आर को डेबिट क्यों किया है, क्योंकि यहाँ पे क्या था, ये असेट थी, असेट ही तो था इसके लिए कि भाई मुझे बाद में रिसीव हो जाएगा। अच्छा, ये इसके लिए क्या है, इसके लिए लाइबिलिटी है, जो इसको क्या करनी है, चुकानी है कुछ समय बाद। तो ये अपने यहाँ क्या एंट्री करेगा, ये अपने यहाँ एंट्री करेगा Vishal debit to bills payable, BP bills payable. Narration क्या लिखेगा? प्रोमिसरी नोट, मैं डॉट लगा के आप कंप्लीट करिएगा, promissory note for 2 months, ठीक है। अच्छा, ये दो एंट्रीज तो वो थी जो हमने लास्ट टू क्वेश्चंस में भी की, लेकिन यहाँ एक नई एंट्री, यहाँ तक तो हमने पूरा कर लिया कि भाई 2 महीने तक का बिल लिखा गया, वो हमें समझ में आ गया। यहाँ बी आर क्यों आया, क्योंकि ये इसके लिए असेट था। मंजू कौन है? मंजू असेट है इसके लिए कि भैया मेरे पास, मेरे पास बिल है, वो मंजू मुझे 2 महीने बाद क्या करेगी, पैसे वापस देगी। इसके लिए मन-, मंजू के लिए क्या था, विशाल एक <coughs> सॉरी बच्चों मेरा गला थोड़ा सा वैसे खराब है, ये इसके लिए लाइबिलिटी थी कि 2 महीने बाद मुझे इसे पैसा वापस करना है, ठीक है। अब यहाँ पे क्या हो रहा है, अब यहाँ पे हो ये रहा है, वो ये तुरंत ही उसको पैसे की जरूरत पड़ गई। विशा-, म-, इसने मंजू ने क्या बोला, ये विशाल ये मंजू, विशाल मंजू ने बोला कि मैं तो 2 महीने बाद पैसे दूँगी। विशाल ने बोला कि मुझे अभी पैसे की जरूरत है। तो उसने क्या किया, वो चला गया किसके पास, वो चला गया बैंक के पास। बैंक ने क्या बोला, ठीक है तुम मुझसे आज ही क्या पैसे ले जाओ, लेकिन मैं उस पे क्या करूँगा, मैं उस पे कुछ अपना डिस्काउंट चार्ज करूँगा। मैं सही, वो बैंक फ्री में क्यों काम करेगी, बैंक फ्री में काम नहीं करेगी ना, तो बैंक क्या करेगी, बैंक चार्ज करेगी। जिस दिन ये बैंक के पास गया उस दिन, <coughs> सॉरी, जिस दिन ये बैंक के पास जाएगा, अब ये चला गया विशाल किसके पास चला गया, चला गया बैंक के पास, सेम डे यानी जनवरी 5 को ही, ठीक है, ये चला गया बैंक के पास। बैंक ने क्या किया, अपना कुछ पैसा काटा, यानी पहले तो ये देखो एंट्री क्या होगी, क्या होगी entry, bank account debit, discount account debit. Discount क्यों डेबिट हो रहा है कोई बता सकता है? कमेंट करके बताना डिस्काउंट क्यों डेबिट हो रहा है, अभी मैं बताती हूँ। देखो डिस्काउंट इसके लिए क्या है, डिस्काउंट इसके लिए एक्सपेंस है, खर्चा है, तो खर्चे एक्सपेंस डेबिट होते हैं, ये हमको पता है, हम जर्नल पे पढ़ चुके हैं। To B R billsreceivable, किसके रेफरेंस में, बिल के रेफरेंस में। इसमें मेन है आप वो कैसे डालोगे, अमाउंट कैसे डालोगे। देखो बी आर कितने का है, मतलब बिल टोटल कितने का है, 7000 रुपए का। बैंक क्या बोल रही है कि मैं 12% के हिसाब से काटूँगी। 7000 का अगर आप 2 महीने का 12% निकालोगे तो 140 निकलेगा, 140 रुपए बैंक ले लेगी और विशाल को रुपए कितने देगी, 7000 में से 140 माइनस कर दो तो आएगा 6860।
नरेशन लिखो, बिल रिसीवेबल, मैं शॉर्ट में लिख देती हूँ, billsreceivable discount with the bank at the rate 12%। ठीक है। अच्छा, अब मुझे एक चीज बताओ, ये विशाल बिल लेकर गया अगर बैंक के पास, तो मंजू को इस बात से कोई लेना देना है? मंजू तो इस दिन एंट्री नहीं कोई करेगी, कोई क्यों नहीं करेगी? मंजू को इस बात से कोई मतलब नहीं है। तुम उस बिल को लेकर बैंक के पास चले जाओ, अपने पास रखे रहो, वो तो जिस दिन उसने बोला है वो तो उसी दिन पेमेंट करेगी। तो यानी जब ये थर्ड वाली एंट्री हुई उस दिन मंजू ने अपने यहाँ कोई भी एंट्री नहीं की। मंजू कब एंट्री करेगी अब बच्चों? मंजू अपने यहाँ एंट्री करेगी जब वो पेमेंट करेगी, यानी 2 महीने बाद। अब 2 महीने बाद डेट कौन सी आएगी? देखो, जनवरी, जनवरी 5, जनवरी 5 से 2 महीने कब होंगे? जनवरी से फरवरी, फरवरी से मार्च, है ना? 5 मार्च को सही 2 महीने हो जाएँगे। लेकिन हम 3 दिन किस चीज के प्लस करते हैं? ग्रेस डे। आपको पता है हम थ्योरी में पढ़ चुके हैं, 3 दिन ग्रेस के प्लस होते हैं, 5 और 3 8। यानी मंजू जब पेमेंट करेगी किसको? बैंक को। मंजू अब विशाल को पेमेंट नहीं करेगी। क्यों नहीं करेगी? क्योंकि विशाल को अपना पेमेंट किससे मिल गया? विशाल को तो अपना पेमेंट तुरंत बैंक से मिल चुका है, इसलिए मंजू अब सीधे किसको पेमेंट करेगी? मंजू अब पेमेंट करेगी सीधे बैंक को। ठीक है, तो किस दिन एंट्री करेगी भाई? इसको तो सिर्फ 8 मार्च से लेना देना है, तो ये करेगी मार्च 8। एंट्री क्या करेगी पता है क्या एंट्री करेगी? देखो, ये BP billspayable account debit to to जिसको पेमेंट कर रही है, पेमेंट किसको कर रही है? बैंक को कर रही है, ये विशाल को पेमेंट नहीं कर रही है। आप नरेशन क्या लिखोगे इसकी? BP paid to to bank. समझ में आया? इसमें, इस क्वेश्चन में थोड़ा ट्विस्ट था क्या कि आपने ये वाले कभी नहीं किए ये, तो इनको क्या बोलते हैं? इनको बोलते हैं डिस्काउंटेड। ओके, होप आपको समझ आया होगा बच्चों। स्टिल आपको कोई भी डाउट है, आपको कोई भी चीज समझ नहीं आई है तो आप मुझे बताओ बच्चों। मैं आपको बोल, बार-बार इस बात को बोल रही हूँ कि मैं आपको प्रॉपर फॉर्मेट नहीं बता रही हूँ, क्योंकि जर्नल आप पहले बहुत बार कर चुके हैं, हमने बहुत ज्यादा अच्छी प्रैक्टिस कर ली है, तभी तो हम bills of exchange पर पहुँचे हैं, है ना। तो इसलिए प्रॉपर फॉर्मेट आप बनाया करो, आपको पता ही है जर्नल का प्रॉपर फॉर्मेट क्या होता है।
और बाकी एंट्रीज आप यहाँ से सीखो। इसमें आपको कोई भी डाउट है तो आप मुझे श्योर होकर आप मुझे उस पर अगर वीडियो पसंद आई है बच्चों तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करो और सब्सक्राइब करो, बेल आइकन प्रेस करो। Thank you so much.